Hello friend, welcome to knowledge IQ Abhishek. आप सभी का स्वागत है Knowledge IQ Abhishek की एक लेटेस्ट अपडेट और रिव्यू से रिलेटेड वीडियो के अंदर। यहाँ पर हम एक मैकेनिकल इंजीनियरिंग की बहुत फेमस बुक जिसका नाम है आर के जैन की खन्ना पब्लिकेशन की बुक आती है मैकेनिकल इंजीनियरिंग की, जिसका मैं ऑलरेडी एक रिव्यू कर चुका हूँ, लेकिन वो रिव्यू में वीडियो की क्वालिटी प्रॉपर ना आने के कारण इस बुक का रिव्यू मैं दोबारा लेकर आ रहा हूँ, क्योंकि इस बुक को काफ़ी सारे स्टूडेंट ने कहा था कि इस बुक का रिव्यू आप दोबारा करिए। तो उसी के रिगार्डिंग मैं यहाँ पे एक दोबारा बढ़िया रिव्यू लेकर आया हूँ। उसमें आपको एक एक चीज़ पॉइंट के साथ डिटेल में डिस्कस कर दूंगा, साथ साथ बताऊंगा कि इस बुक के अंदर किस तरीके से आप क्या अप्रोच है, बुक के अंदर किस तरीके से सब्जेक्ट्स दे रखे हैं, क्या आपके क्वेश्चन है, आई ए एस के क्वेश्चन किस तरीके से इसमें डिज़ाइन किए गए हैं और इसका लेटेस्ट एडिशन कौन सा आ गया है। तो सारी चीज़ें यहाँ पर मैं आपके साथ डिटेल में डिस्कस यहाँ पे करने वाला हूँ। तो आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और आर के जैन का रिव्यू हम लोग देखते हैं। तो ये बुक जो है बेसिकली जो आई ए एस वाले स्टूडेंट होते हैं, और आजकल तो SSC JE में भी इससे क्वेश्चंस काफ़ी सारा देखने को मिलते हैं, और भी बहुत सारे एग्जाम्स हैं जो कि जेई लेवल के हैं, उसमें आपको काफ़ी ज़्यादा इसमें से क्वेश्चन देखने को मिल सकते हैं। तो आइए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं और देखते हैं। तो यहाँ पर हम बुक को जब देखेंगे तो काफ़ी मोटी चौड़ी बुक है, इसको मैं आपको दिखा देता हूँ एक बार। देखिए काफ़ी बड़ी बुक है और काफ़ी हेल्दी बुक कह सकते हैं जिसे, और इसमें काफ़ी सारे आपको पेजेस देखने को मिल सकते हैं। तो इसमें आपको अप्रॉक्स करीब काफ़ी पेजेस रहेंगे, वन थाउजेंड क्रॉस ही आपको यहाँ पे पेजेस देखने को मिल सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए इस तरीके से यहाँ पे बुक का यहाँ पे आपको प्रीफेस वगैरह पूरा बताया जाएगा, और साथ साथ आपने देखिए यहाँ पर आपका क्या क्या इसमें आपका जो यूपीएससी का सिलेबस है वो भी इसमें दे रखा है कि कौन कौन से सब्जेक्ट आपके यहाँ पे दिए जाएंगे, कि कन्वेंशनल पेपर में आपके कौन कौन से पार्ट वन पार्ट टू में आता है और पार्ट टू में ऑब्जेक्टिव दे रखा है। सारे सब्जेक्ट जैसे कि thermodynamic, IC engine, nuclear power plant और जो भी आपके सब्जेक्ट्स मैकेनिकल के अंदर होते हैं वो सारे सब्जेक्ट्स यहाँ पे देखिए टोटल आपके यहाँ पे दे रखे हैं, सारे सब्जेक्ट्स यहाँ पे आपके दे रखे हैं। इसी तरीके से पार्ट टू में आप देखिए ऑब्जेक्टिव पेपर में जो जो सब्जेक्ट्स आते हैं वो सारे यहाँ पे आपके कवर किए गए हैं, जैसे कि आपकी thermodynamic, IC engine, nuclear power plants और आपके स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल, सारे सब्जेक्ट्स यहाँ देख सकते हैं आप लोग को, बेसिकली आप लोग को दिख रहे होंगे। इस तरीके से यहाँ पे देखिए पार्ट थर्ड एडिशनल दे रखा है, जिसके अंदर आपका एडिशनल ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस मिलेंगे, जिसमें आपके कुछ सॉल्व ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस रहेंगे, match of the two parts रहेंगे, फिलिंग इन द ब्लैंक्स रहेंगे, सब चीज़ दिखाऊंगा मैं आपको बाद में भी। और यहाँ पे सॉल्व और सबसे लास्ट में आपके जो आई ए एस के पेपर आते हैं प्रीवियस ईयर के, उनके सॉल्व यहाँ पर पेपर दिए रखेंगे। और लास्ट में इंटरव्यू की प्रैक्टिस करने के लिए भी यहाँ पे आपको इंटरव्यू और शॉर्ट क्वेश्चंस विद आंसर यहाँ पे मैकेनिकल इंजीनियरिंग के यहाँ पे आपको मिलने वाले हैं। तो इस तरीके से ये आपका पूरी बुक का इसमें एक तरीके से बताया गया है कि क्या क्या इसमें इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आपके यहाँ पे रहने वाले हैं। अब यहाँ पे आप आगे बढ़ेंगे तो देखिए यहाँ पे यूपीएससी के सिलेबस यहाँ पे दे रखा है। तो यूपीएससी सिलेबस में क्या क्या रहता है वो चीज़ आपको दे रखी है। तो सिलेबस तो अब जो है चेंज होता रहता है, तो उसमें आपके लिए ज़्यादा नहीं है, लेकिन जो चीज़ इसमें दे रखी है मैंने आपको वो बता दिया। अब आगे बढ़ते हैं। अब देखिए आई ए एस का सिलेबस भी यहाँ पे दे रखा है, जो भी सब्जेक्ट्स आते हैं, और गेट एग्जाम का सिलेबस भी यहाँ पे दे रखा है। तो इस तरीके से यहाँ पे टोटल यहाँ पे सारे सिलेबस आपको यहाँ पे दिए गए हैं। अब पार्ट वन आता है कन्वेंशनल पेपर का, जो पार्ट वन आता है जिसके अंदर देखिए थ्योरी पर्पज़ के लिए बुक जो मैं कहूँगा आप लोग ना लें, जो सोच रहा है कि, कि इससे मैं थ्योरी भी अपनी अच्छी स्ट्रॉन्ग कर लूँगा, तो वो ये बुक जो है थ्योरी के लिए नहीं है। इसमें आपको बहुत सारे क्वेश्चन जो रहेंगे ऑब्जेक्टिव और आपको फिलिंग द ब्लैंक्स इस टाइप के क्वेश्चंस मिलेंगे। तो थ्योरी के लिए तो बुक अच्छी नहीं है, लेकिन आप अगर ऑब्जेक्टिव प्रैक्टिस करना चाहते हैं तो उसके लिए बुक आपके लिए अच्छी है।
और काफ़ी सारे स्टूडेंट कहते हैं इस बुक के अंदर आपके काफ़ी सारे क्वेश्चंस के आंसर गलत दिए गए हैं। तो देखिए, जिन जिन क्वेश्चंस के आंसर आपके लिए गलत दिए गए हैं उनको आपको ऑनलाइन या अदर जो भी अच्छे अच्छे पब्लिकेशंस की बुक आती है उनसे उन क्वेश्चंस को आप लोग देखें, अपने फ्रेंड्स वगैरह के साथ डिस्कस करें और उन क्वेश्चंस को जो है आप आंसर्स अगर लगाएंगे तो आपका प्रॉपर रहेगा। केवल कुछ क्वेश्चन से आंसर का आंसर गलत होने से बुक को गलत कह देना ये बिल्कुल ठीक नहीं है। बुक अपने में काफ़ी बड़ी अच्छी बुक है और काफ़ी अच्छी बुक मानी जाती है आज भी। तो उसमें आप लोग जो भी क्वेश्चंस के डाउट आते हैं तो आप लोग अपने फ्रेंड्स वगैरह में पूछ के उस क्वेश्चंस को आप लोग सही कर सकते हैं। तो इस तरीके से यहाँ पे आपको दिखाता हूँ मैं, यहाँ पे थर्मोडायनेमिक्स का भी आपका दे रखा है। इस तरीके से देखिए, थोड़े से पेज में, चार पाँच पेज में आपका यहाँ पे कंप्लीट कर दिया गया थर्मोडायनेमिक्स। तो थ्योरी के लिए तो मैं नहीं कहूँगा कि सोच रहा हूँ थ्योरी पढ़ के डायरेक्ट थ्योरी के लिए तो आपको अपने नोट्स और जो भी आप कोचिंग करते हैं या फिर अपना सेल्फ स्टडी करते हैं उसमें आपके जो नोट्स हैं उनसे आप लोग देखें। उसके बाद देखिए यहाँ पे जो है फिर आपके जो आपको फिलिंग इन द ब्लैंक्स मिल जाएंगे, उसके आंसर्स यहाँ पे आपको मिल जाएंगे। इसी तरीके से आईसी इंजन, इस तरीके से आपके सारे थ्योरी के टॉपिक आएंगे, उनके फिलिंग द ब्लैंक्स आपको मिलेंगे। तो थ्योरी बहुत कम पेजेस में आपका देख सकते हैं खुद ही, आपकी थ्योरी जो है बहुत छोटे छोटे पोर्शंस के अंदर आपका सब्जेक्ट को यहाँ पे कवर किया गया है और आपका टोटल थ्योरी यहाँ पे कवर्ड हो जाएगी छोटे छोटे सब्जेक्ट्स के अंदर, देख सकते हैं आप लोग। फिर यहाँ से आपका थ्योरी कंप्लीट होने का यहाँ प्रोडक्शन टेक्नोलॉजी आएगा आपका और क्वालिटी कंट्रोल, मेजरमेंट, इंस्ट्रूमेंटेशन, और यहाँ से आपका जो है थ्योरी बस इतने से पेजेस में आपकी थ्योरी यहाँ पे कंप्लीट हो जाती है विद आपके छोटे छोटे फिलिंग द ब्लैंक्स के साथ। तो थ्योरी के लिए तो बेटर नहीं है आप लोग, लेकिन ऑब्जेक्टिव के लिए इसमें आप देख सकते हैं कितने सारे ऑब्जेक्टिव आपको देखने को मिलेंगे। अगर खाली मैं ये थर्मोडायनेमिक्स स्टार्ट हुई है, इसको ऑब्जेक्टिव आपको न्यूमेरिकल भी इसमें मिलेंगे, आपको इसमें थ्योरी भी मिलेगा, आपको सारे जो भी आपके ऑब्जेक्टिव्स आते हैं वो बहुत सारे ऑब्जेक्टिव आपको यहाँ से बहुत सारे एग्जाम्स के अंदर आपको डायरेक्ट यहाँ पर ऑब्जेक्टिव देखने को मिल सकते हैं। डायरेक्ट इसी बुक से ऑब्जेक्टिव रिपीट होते हैं। और बहुत सारी जो नई जेई और आप किताबें मतलब बुक्स बनी उसमें जो ऑब्जेक्टिव दिए गए हैं वो इसी बुक से काफ़ी सारे ऑब्जेक्टिव डायरेक्ट कॉपी पेस्ट कर दिए गए हैं, क्योंकि काफ़ी पुरानी बुक है। आगे देखते हैं हम इसमें, तो इसमें हम क्वेश्चंस को देख सकते हैं कितने यहाँ पर आपको मिलने वाले हैं। एक बार आप लोग को आइडिया लग जाएगा कि अगर हम थर्मोडायनेमिक्स की बात करेंगे टोटल, तो थर्मोडायनेमिक्स के अंदर ही आप लोग देख सकते हैं टोटल यहाँ पर आपको, यहाँ पर आप थर्मोडायनेमिक्स के अंदर फोर फोर हंड्रेड एंड टू यानी चार सौ दो क्वेश्चन आपको थर्मोडायनेमिक्स के अंदर ही केवल मिल जाएंगे। तो सोच सकते हैं कितने ज़्यादा ऑब्जेक्टिव इस बुक के अंदर आपको मिलने वाले हैं। इसी तरीके से आगे भी टॉपिक को देखेंगे आईसी इंजन, तो उसमें भी आपको काफ़ी सारे आईसी इंजन के आप, आप लोग देख सकते हैं। आईसी इंजन के अंदर भी अगर मैं आपको दिखाऊं तो आईसी इंजन के अंदर भी आपको खुद ही देख लीजिए कितने सारे थ्री थर्टी नाइन यानी आपको तीन सौ उनतालीस जो है आईसी इंजन के अंदर आपको जो है ऑब्जेक्टिव मिलने वाले हैं। तो काफ़ी ज़्यादा ऑब्जेक्टिव आपको यहाँ पे आईसी इंजन के अंदर भी कवर प्रैक्टिस करने के लिए मिल जाएंगे। और आगे देखते हैं इसी तरीके से मैं अगर, अ, सारे सब्जेक्ट्स को देखूंगा तो काफ़ी वीडियो लंबी हो जाएगी, लेकिन आप लोग खुद समझ सकते हैं हर टॉपिक के हर सब्जेक्ट के आपको काफ़ी सारे चार सौ पाँच सौ अगर आप एक प्रैक्टिस करने वाले हैं तो आपको यहाँ पे मिलने वाले हैं। इस तरीके से हीट ट्रांसफ़र यानी एच एम टी वगैरह में भी आप लोग देखेंगे तो यहाँ पे आपको काफ़ी सारे तीन सौ चार सौ क्वेश्चन, हर सब्जेक्ट के तीन सौ चार सौ क्वेश्चन। और सबसे बड़ा मेजर पोर्शन भी मैं आपको दिखाता हूँ जो आपका प्रोडक्शन का, उसके अंदर आप खुद ही देखेंगे यहाँ पे आप सारे टॉपिक्स पे आएंगे तो प्रोडक्शन मैनेजमेंट वगैरह में तो आपको मतलब समझ लीजिए बहुत सारे क्वेश्चन यहाँ पे आपको देखने को मिलेंगे प्रोडक्शन वगैरह के अंदर आपको। तो इस तरीके से यहाँ पे आप देख सकते हैं प्रोडक्शन के अंदर टोटल जो आपका प्रोडक्शन टेक्नोलॉजी 1135 क्वेश्चंस आपको देखने को मिलेंगे, जो कि कह सकते हैं कि बहुत सारे क्वेश्चंस इसके अंदर ऑलरेडी कवर कर दिए गए हैं जो बाकी बुक्स में होते हैं। तो 1100 क्वेश्चंस एक बहुत बड़ा क्वेश्चंस का रखता है। और आगे देखते हैं इसमें इसी तरीके से प्रोडक्शन मैनेजमेंट के भी आपको दो ढाई सौ क्वेश्चन यहाँ पे मिलने वाले हैं। जनरल इंजीनियरिंग के आपको लास्ट टॉपिक है यहाँ पे, इसके कुछ क्वेश्चन नॉर्मल मिलेंगे। और जैसे ही आपके यहाँ पे जो ये ऑब्जेक्टिव पोर्शन यहाँ पे आपका टोटल खत्म होगा, उसके साथ साथ फिर आपका जो स्टार्ट हो जाएगा मॉडल टेस्ट पेपर स्टार्ट हो जाएगा, जिसमें आपको मॉडल टेस्ट पेपर में आपको क्वेश्चंस मिलेंगे। यहाँ पे देख सकते हैं, तो आपको यहाँ पर देख सकते हैं टोटल आपको 75 जो है क्वेश्चंस का आपको मॉडल टेस्ट पेपर मिलेगा, जिसमें आप लोग जो है प्रैक्टिस वगैरह कर सकते हैं। आपके जो भी मॉडल पेपर होते हैं उन्हें लगा के आप अपनी प्रैक्टिस कर सकते हैं। इसमें क्वेश्चंस का लेवल भी आपको अच्छा लेवल देखने को मिलेगा, नॉर्मल लेवल के क्वेश्चंस नहीं रहेंगे, अच्छे अच्छे लेवल के यहाँ पे आपको। और बढ़िया जो जेई लेवल के प्रिपरेशन करने जा रहे हैं उनके लिए तो बहुत बेटर है। बाकी अगर आप गेट और आईएएस के लिए करें तो आप लोग को अदर भी बुक्स परचेज करनी पड़ेंगी और अच्छी अच्छी टेस्ट सीरीज लगानी पड़ेंगी। लेकिन अगर केवल जेई लेवल की बात करें तो मोर देन सफिशिएंट यहाँ पे आपको क्वेश्चंस मिलेंगे। बस जो क्वेश्चंस के आंसर गलत है उन लोग को आपको नेट पे सर्च करना पड़ेगा और प्रॉपर तरीके से उन्हें देखना पड़ेगा। इस तरीके से यहाँ पे देखिए मॉडल टेस्ट पेपर यहाँ पे आपके टोटल जो है कंप्लीट करता हूँ मैं एक बार। यहाँ पे आके मॉडल टेस्ट पेपर यहाँ पे टोटल आठ आगे भी आते हैं। तो देखिए उसके बाद यहाँ पर सारे जो भी सब्जेक्ट आठ या नौ मॉडल पेपर हैं, उसके बाद जो भी सब्जेक्ट आपने मैंने भी दिखाए उनके आपको ऑब्जेक्टिव्स के आंसर यहाँ पे मिलने वाले हैं। देखिए इस बुक के अंदर क्या रहता है कि इतनी मोट बुक की मोटी बुक होने के कारण यहाँ पे ऑब्जेक्टिव को पलट पलट के बार बार देखने में भी स्टूडेंट को दिक्कत आती है। तो उसके लिए आप क्या कर सकते हैं कि अपने मोबाइल में एक पेज का जो भी आप मतलब क्वेश्चंस लगाने जा रहे हैं उसका आप अपने एक फ़ोटो खींचें, उसको अपने सामने रखें और ऑप्शंस को क्लिक करते टाइम उस मोबाइल में उसे देखें, ताकि बार बार आपको इतनी मोटी बुक को पलटना ना पड़े, क्योंकि क्वेश्चन भी चार सौ होते हैं तो कब तक आप इस बुक को पलटेंगे। तो इसका सॉल्यूशन है, या फिर इसकी लास्ट पेजों की कुछ जो भी पेजेस हैं इनकी आप फोटो स्टेट करा के भी अपने पास ऑब्जेक्टिव की क्वेश्चंस के आंसर की रख सकते हैं। तो वो अपना आपकी चॉइस है, जैसा भी आप करना चाहें वो आपकी इच्छा है। देखिए एडिशनल ऑब्जेक्टिव जो दे रखे हैं, मतलब बताया था कि एडिशनल भी आपको कुछ ऑब्जेक्टिव्स मिलेंगे, जो कि इसमें आपको इस तरीके से ऑब्जेक्टिव मिल जाएंगे कुछ अलग से, मतलब क्वेश्चंस तो आपको बहुत मिलने वाले हैं, आप लोग क्वेश्चन समझ लीजिए बहुत ज़्यादा है। उसके बाद आप देखिए फिलिंग द ब्लैंक्स वगैरह, मैच द फॉलोइंग, इसमें आपको मैच करना होगा आपस में, तो ये भी प्रैक्टिस करने के लिए आप लोग कर सकते हैं, जो भी प्रैक्टिस करना चाहते हैं टू पॉइंट्स को आपस में मैच करना। इसके आंसर भी आपको लास्ट में यहाँ पे मिल ही जाएंगे। इसके बाद ये देखिए आंसर्स यहाँ पे दे रखे हैं पूरे टोटल। और जब ये आप मैच द फॉलोइंग को कंप्लीट करेंगे तो यहाँ पर मेन जो बुक है वो देखा जाए तो ख़त्म हो जाती है। उसके बाद जो स्टार्ट होता है वो आपका प्रीवियस ईयर पेपर का जो है स्टार्ट होता है, जो कि जिसमें सॉल्व पेपर वगैरह जो होंगे सिविल सर्विस के यानी आई ए एस के यहाँ पे आपके सॉल्व पेपर आपके दिए जाएंगे कि पेपर वन दो हज़ार तीन से लेकर आपका पूरा पेपर जो प्रीवियस ईयर का पेपर है यहाँ पे आपको मिलने वाला है। पेपर वन फिर पेपर टू यहाँ पे पूरा आपको दिया जाएगा। इस तरीके से आप लोग देख सकते हैं। उनका सोल्यूशन भी आपको देखिए यहाँ पे मिल जाएगा। उसके नीचे ही उसका आंसर दिया गया है। जो क्वेश्चन है उसको नीचे ही उसका आंसर दिया गया है। कुछ क्वेश्चन के आंसर के प्रॉपर सोल्यूशन नहीं दिए गए हैं, जिसे आपको खुद से भी देखना पड़ सकता है। तो यहाँ पे देख सकते हैं सारे इस तरीके से आईएएस के आपके पेपर जो है इनके सोल्यूशन भी सोल्यूशन आपको यहाँ पे टोटल पेपर्स के साथ आपको काफ़ी सारे मिल जाएंगे। 2003 से अब 2008 पे आगे देखिए मैं इस तरीके से यहाँ पर जब लास्ट जाएंगे तो 2013, फिर आपके आगे आप अगर आईएएस की तैयारी कर रहे हैं तो आपको फिर आपके 2019-20 के भी जो भी आपके पेपर वगैरह हैं आपको सब कुछ जो है उसके लिए अलग से बुक देखनी पड़ेगी। यहाँ पर तो केवल आपको कुछ जो है 2013-14 तक के मिलेंगे। बाकी यहाँ देखिए उसके बाद लास्ट में आपको यहाँ पे शॉर्ट क्वेश्चंस भी आपको मिल जाएंगे। तो इस तरीके से यहाँ पे आईएएस की मतलब कह सकते हैं जो ये आर के जैन की बुक है यहाँ पे पूरी कंप्लीट यहाँ पे कंप्लीट हो जाती है। इसमें मैंने आपको सारी चीज़ें बता दी कि इस बुक के अंदर क्या-क्या आपका कंटेंट यहाँ पर आपका रहने वाला है और इसमें क्या-क्या सारी चीज़ें कैसे करके आपके इसमें मैच द फॉलोइंग्स वगैरह दे रखे हैं, आपके जो है फिलिंग द ब्लैंक्स वगैरह दे रखे हैं, आपके काफ़ी सारे ऑब्जेक्टिव दे रखे हैं अलग-अलग सब्जेक्ट के। फिर लास्ट में आपका आईएएस का पोर्शन जो है प्रीवियस ईयर का यहाँ पे आपका कंप्लीट करा गया है। तो सारी चीज़ें मैंने अपनी तरफ से पूरी कोशिश करी है बताने की। पेज भी आप देख सकते हैं इसमें काफ़ी सारे पेज हैं, अप्रॉक्स मेरा मानना जो है करीब करीब इसमें चौदह पंद्रह सौ से ज़्यादा ही पेज होंगे, करीब करीब इसमें ग्यारह बारह सौ पेज यहाँ पे बताए गए हैं। तो इस तरीके से पूरी बुक जो है वो एक अच्छी बुक है, मोटी बुक है कह सकते हैं, ज़्यादा इधर उधर ले जा नहीं सकते, अपने आराम से इसे वर्ड बुक के पढ़ सकते हैं। बाकी अगर इसमें रूप में रिव्यू में आपको कोई और भी चीज़ आपकी पॉइंट आता है तो आप इसमें वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आप कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हैं, तो मैं उसका भी आप लोग को बता दूंगा। तो यहाँ पर ये आर के जैन की मैकेनिकल की बुक है, जिसका मैंने आपको पूरा डिटेल रिव्यू आपको यहाँ पे बता दिया कि इस बुक के अंदर क्या-क्या सिलेबस कंटेंट है, किसे कैसे आपको पढ़ना है और जो भी इसके अंदर कमियाँ हैं, कुछ क्वेश्चंस गलत हैं, आपको कैसे नेट पे जाके आप लोग को चेक करना है और उन क्वेश्चंस के प्रॉपर आंसर्स आपको अदर पब्लिकेशन से आप लोग चेक करके भी उसको देख सकते हैं। तो आशा करता हूँ आप लोग को वीडियो जो आर के जैन की पसंद है। अगर वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक करें। मैंने बहुत सारी और भी जो है बुक्स हैं, आर एस कुर्मी वगैरह है, मैकेनिकल की बुक्स हैं, एप्टीट्यूड की बुक है, सबके रिव्यू कर चुका हूँ। अगर आप लोग को ये वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक करें। मैं आपके साथ नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट में फिर मिलूंगा। तब तक के लिए thank you so much friends.